खुश रहना है तो जितना है उतने में ही संतोश करो एक बार की बात है। एक गाउ में एक महान संत रहते थे। वे अपना स्वयं का आश्रम बनाना चाहते थे, जिसके लिए वे कई लोगों से मुलाकात करते थे। और उन्हें एक जगह से दूसरी जगह यात्रा के लिए जाना पड़ता था इसी यात्रा के दौरान एक दिन उनकी मुलाकात एक साधारन सी कन्या विदुशी से हुई विदुशी ने उनका बड़े हर्ष से स्वागत किया और संथ से कुछ समय कुटिया में रुखकर विश्राम करने की याचना की संथ उसके व्यवहार से प्रसंद हुए और उन्होंने उसका आग्रह स्विकार किया डौट विदुशी ने संथ को अपने हाथों से स्वादिश्ट भोज कराया और उनके विश्राम के लिए खटिया पर एक दरी बिचा दी और खुद धर्ती पर टाट बिचा कर सो गई विदुशी को सोते ही नींद आ गई उसके चहरे के भाव से पता चल रहा था कि विदुशी चैन की सुखद नींद ले रही है उधर संत को खटिया पर नींद नहीं आ रही थी उन्हें मोटे नरम गद्दे की आदत थी जो उन्हें दान में मिला था वो रात भर चैन की नींद नहीं सो सके और विदुशी के बारे में ही सोचते रहे सोच रहे थे कि वो कैसे इस कठोर जमीन पर इतने चैन से सो सकती है दूसरे दिन सवेरा होते ही संत ने विदुशी से पूछा की तुम कैसे इस कठोर जमीन पर इतने चैन से सो रही थी तब विदुशी ने बड़ी ही सरलता से उत्तर दिया है गुरु दे मेरे लिए मेरी ये छोटी सी कुटिया एक महल के समान ही भव्य है, वर्टिकल बार इसमें मेरे श्रम की महक है अगर मुझे एक समय भी भोजन मिलता है, तो मैं खुद को भाग्यशाली मानती हूँ जब दिन भर के कारियों के बाद मैं इस धरा पर सोती हूँ, तो मुझे मा की गोद का आत्मी एहसास होता है मैं दिन भर के अपने सतकर्मों का विचार करते हुए चैन की नीन सो जाती हूँ मुझे एहसास भी नहीं होता कि मैं इस कठोर धरा पर हूँ, डौट, यह सब सुनकर संत जाने लगे तब विदुशी ने पूछा है, गुरुवर, क्या मैं भी आपके साथ आश्रम के लिए धन एकत्र करने चल सकती हूँ तब संत ने विनमरता से उत्तर दिया, बालिका तुमने जो मुझे आज ग्यान दिया है, उससे मुझे पता चला कि मन का सच्चा का सुख कहा है अब मुझे किसी आश्रम की इच्छा नहीं रह गई, डौट, यह कहकर संत वापस अपने गाव लोट गए और एकत्र किया धन उन्होंने गरीबों में बाट दिया, और स्वयं एक कुटिया बना कर रहने लगे डौट, जिसके मन में संतोश नहीं है, सबर नहीं है, वह लाखों करोडों की दौलत होते हुए भी खुश नहीं रह सकता बड़े बड़े महलों बंगलों में बंगलों में मखमल के गद्दों पर भी उसे चैन की नींद नहीं आ सकती उसे हमेशा और ज्यादा पाने का मोह लगा रहता है इसके विपरीत जो अपने पास जितना है उसी में संतुष्ट है जिसे और ज्यादा पाने का मोह नहीं है वह कम संसाधनों में भी कुशी से रह सकता है जिसे और जिसे रह सकता है